Kashish news में आपका स्वागत है, मैं हूं अनुराग। बड़ी खबर है rjd सुप्रीमो के जमानत याचिका से जुड़ी हुई। जी हां, बड़ी खबर यह है कि लालू की याचिका पर सुनवाई आज टल गई है और अब अगली सुनवाई 8 अप्रैल को होगी। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, rjd सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से जुड़ी हुई है। दरअसल लालू प्रसाद यादव डोरंडा कोषागार के मामले में, जो चारा घोटाला का सबसे बड़ा मामला है, इस मामले में सजा याफ्ता है। 5 साल की सजा हुई है उन्हें और 60 लाख का जुर्माना लगाया गया है। और इस मामले में अब कोर्ट में आज सुनवाई की जानी थी, लेकिन सुनवाई नहीं हो सकी। दरअसल जज साहब नहीं पहुंचे कोर्ट में। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लालू प्रसाद यादव से जुड़ी हुई। दरअसल आज उम्मीदें थी कि कोर्ट में सुनवाई होगी तो मामला शायद आगे बढ़े और जमानत पर जो प्रक्रिया जो चल रही है, lalu yadav के लिए जो जमानत याचिका दी गई है, उस प्रक्रिया आगे बढ़ सकती है, कुछ फैसला आ सकता है। हालांकि अब फिलहाल समर्थकों को, परिवार वालों को अब 8 अप्रैल तक का इंतजार करना होगा। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लालू प्रसाद यादव से जुड़ी हुई। आपको बताएं कि लालू प्रसाद यादव के लिए जो बेल मांगी गई है, जो जमानत मांगी गई है, वो मेडिकल ग्राउंड को आधार बनाकर मांगी गई है। आपको बताएं कि पिछले दिनों जिस तरह से लालू प्रसाद यादव लगातार कई सारी बीमारियों से जूझ रहे थे और जब वो चारा घोटाले में जब उन्हें सजा मिली थी और 14 फरवरी को वो जेल गए थे और उसके बाद से उनकी तबीयत लगातार बिगड़ती चली गई और उन्हें किडनी में समस्या बढ़ गई थी और जो क्रिएटिनिन लेवल काफ़ी बढ़ गया था। उसके बाद जब रिम्स प्रबंधन ने उनकी जांच की और जब रिपोर्ट्स आए तो शायद उन्होंने हाथ खड़े कर दिए और तत्काल आनन फानन में lalu yadav को बेहतर इलाज के लिए दिल्ली एम्स भेजा गया। तो इस बीच जो मेडिकल ग्राउंड के आधार पर जमानत की भी मांग की गई है और lalu yadav की जो सेहत है ठीक नहीं है, उसका हवाला दिया गया है। किडनी जो, जो क्रिएटिनिन लेवल होता है वो काफ़ी बढ़ा हुआ है। जैसा कि बताया जा रहा है, पिछले दिनों जब खबरें आ रही थी कि किडनी लगभग 80% तक उनकी काम नहीं कर रही है, 20% ही किडनी काम कर रही है। उसके अलावा शुगर, ब्लड प्रेशर और भी कई तरह की बीमारियों से lalu yadav लगातार जूझ रहे हैं। तो इसके, इस पर, इस आधार पर जमानत मांगी गई है। आपको बताएं कि डोरंडा कोषागार जो चारा घोटाले का सबसे बड़ा मामला है, लगभग एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए का मामला है। उसके अलावा 4 और जो मामले हैं चारा घोटाले से जुड़े हुए, उस मामले में lalu yadav को जमानत मिल चुकी है, सजा तय हो गई थी और उसके बाद जमानत मिल चुकी है। लेकिन डोरंडा कोषागार में जो फैसला आया था उसके बाद अब जमानत के लिए लगातार याचिका की जा रही है। और आपको बताएं कि जो पिछली जो सुनवाई हुई थी जिसमें जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में, उसमें लोअर कोर्ट का रिकॉर्ड मांगने का निर्देश दिया गया था जज साहब की तरफ से। इसके बाद जो सीबीआई ने और अदालत ने कहा था कि अगर सीबीआई lalu yadav की जमानत याचिका पर जवाब देना चाहती है तो कोर्ट में दाखिल कर सकती है। इससे पहले इस मामले में 4 मार्च को सुनवाई हुई थी। कुछ त्रुटियों की वजह से अदालत ने दोबारा याचिका दाखिल करने का आदेश दिया था, जिस वजह से इस दिन अदालत में कोई फैसला नहीं हुआ था। हम आपको बताएं कि डोरंडा कोषागार से कुल एक सौ उनचालीस दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए की अवैध निकासी की गई थी। लंबे समय तक इस मामले की सीबीआई की विशेष अदालत में सुनवाई चली और अंततः चौदह फरवरी को अदालत ने इस मामले में lalu yadav को दोषी ठहराया था। इसके बाद इक्कीस फरवरी को ऑनलाइन सुनवाई में lalu yadav को अदालत की ओर से पाँच साल जेल और साठ लाख रुपए का अर्थदंड की सजा सुनाई गई थी। तो लालू प्रसाद यादव समेत कुल चालीस अभियुक्त इस मामले में दोषी ठहराए गए थे। तो आपको ये बड़ी खबर बता रहे हैं इस वक्त की डोरंडा कोषागार से जुड़े हुए मामले में, जिसमें जमानत याचिका पर सुनवाई होनी थी, लेकिन जज साहब आज नहीं बैठे, तो lalu yadav के जमानत की याचिका की सुनवाई टल गई और अब अगली सुनवाई आठ अप्रैल को होगी। तो फिलहाल थोड़ा इंतजार करना पड़-, पड़ेगा lalu yadav की जमानत को लेकर। बने रहिए kashish news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।